नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं। Ranchi के मेकॉन स्टेडियम में हुआ अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का राजकीय कार्यक्रम। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर आज देश दुनिया में योग के कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। Jharkhand में भी इस दिन को बेहद उत्साह के साथ मनाया जा रहा है। Jharkhand के लोगों के उत्साह का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि रिमझिम बारिश के बीच भी लोग योग करते रहे। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का राजकीय कार्यक्रम Ranchi के मेकॉन स्टेडियम में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता, राज्यसभा सांसद महुआ मांझी, समीर उरांव, भाजपा विधायक समीर उरांव, वहीं अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह, औषधि नियंत्रक रितु सहाय, आयुष निदेशक डॉक्टर फजलुस समी सहित बड़ी संख्या में स्कूली बच्चे और एनजीओ से जुड़े स्वयंसेवकों ने योगाभ्यास किया। इस दौरान रिमझिम मानसूनी बारिश के फुहारे भी पड़ते रहे, लेकिन लोग योग करते रहे। बता दें, सीएम हेमंत सोरेन भी इस कार्यक्रम में शामिल होने वाले थे, लेकिन किन्हीं कारणों से वे शामिल नहीं हो सके। इसलिए उनके प्रतिनिधि के तौर पर राज्य के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर योग दिवस के राजकीय कार्यक्रम में शामिल हुए। इस कार्यक्रम में ध्वजारोहण के बाद राज्य योग सेंटर की योग एक्सपर्ट डॉक्टर अर्चना ने मेकॉन स्टेडियम में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रोटोकॉल के अनुसार योग कराया। राजभवन में सामूहिक योगाभ्यास कार्यक्रम। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर राजभवन में सामूहिक योगाभ्यास कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने भी भाग लिया। सर्वप्रथम राज्यपाल ने सभी को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की शुभकामनाएं दी है। उन्होंने कहा कि योग भारत का दुनिया को एक अमूल्य उपहार है। योग एक ऐसी साधना और प्रक्रिया है जो शरीर को ही नहीं मन को भी स्वस्थ बनाता है। योग करने व्यक्ति का शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक विकास होता है। वहीं सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि जो करेगा योग वह रहेगा निरोग। राज्यपाल ने कहा है कि योग से हम स्वतः स्फूर्ति होकर बिना व्यवधान के लगातार कार्य करने में सक्षम होते हैं। योग से शरीर के जोड़ की शिथिलता समाप्त होती है। Jharkhand पुलिस का ध्रुव हेलीकॉप्टर उड़ाने के लिए होगी पायलट की भर्ती। Jharkhand पुलिस का ध्रुव हेलीकॉप्टर उड़ाने के लिए दो पदों पर अनुबंध के आधार पर पायलट की भर्ती होगी। इसे लेकर Jharkhand गृह कारा विभाग की ओर से इच्छुक पायलट से आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। पायलट की नियुक्ति तीन साल के लिए होगी और इसके एवज में प्रति माह पाँच लाख रुपए का भुगतान किया जाएगा। Jharkhand में नक्सल विरोधी अभियान के दौरान सुरक्षा बलों को मदद पहुंचाने के लिए इसी हेलीकॉप्टर का उपयोग किया जाता है। बता दें, अभियान के दौरान सुदूरवर्ती क्षेत्रों में सुरक्षा बलों को सहयोग पहुंचाने व आकस्मिक की स्थिति में उनको लाने और ले जाने के लिए हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया जाता है। गौरतलब है कि संविदा के आधार पर कार्यरत पायलट कैप्टन एस आई कुमरान की प्रतिनियुक्ति की संविदा अवधि 4 सितंबर 2023 तक या नई नियुक्ति होने तक जो पहले हो विस्तारित है। वहीं चीफ पायलट कैप्टन शील प्रिय वर्मा का कार्यकाल 10 जून 2023 को समाप्त होने वाला है। Ranchi पटना वंदे भारत सप्ताह में छः दिन चलेगी। Ranchi पटना वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का परिचालन सप्ताह में छः दिन होगा। इसका पूरा शेड्यूल जारी कर दिया गया है। दो सफल ट्रायल के बाद यह ट्रेन नियमित परिचालन के लिए पूरी तरह से तैयार है और आगामी सत्ताईस जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों इसका उद्घाटन होगा। गौरतलब है कि पटना से हटिया स्टेशन के बीच वंदे भारत छः स्टॉपेज कर रुकेगी। वहीं पटना के बाद ट्रेन जहानाबाद, गया, कोडरमा, हजारीबाग, बरकाकाना और मेसरा में रुकेगी। बता दें कि ट्रेन का पहला ट्रायल 12 जून को किया गया था और बीते रविवार को ट्रेन का दूसरा ट्रायल हुआ है। इस ट्रेन के चलने से पटना से Ranchi की दूरी महज छः घंटे में पूरी हो जाएगी। पहले 10 से 12 घंटा लगते थे। बीजेपी ने राज्य भर में मनाया अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर Jharkhand बीजेपी ने राज्य भर में कार्यक्रम का आयोजन किया। मुख्य कार्यक्रम Ranchi के हरमू में आयोजित हुआ, जहां बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश सहित सभी प्रमुख नेता शामिल हुए। इस अवसर पर प्रदेश के सभी 513 संगठनिक मंडलों में योग दिवस मनाया गया। रिमझिम बारिश के बीच आयोजित योग दिवस के मौके पर भाजपा नेताओं ने पतंजलि योग पीठ के सहयोग से योग किया है। इस मौके पर प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सनातनी योग को देश ही नहीं पूरे विश्व में स्थान दिलाया है। उन्होंने कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वसुधैव कुटुंबकम के तहत योग को पूरे विश्व में 21 जून को योग दिवस के रूप में स्थापित किया है। Jharkhand में वज्रपात से 16 लोगों की मौत। Jharkhand में मानसून सक्रिय हो गया है। मंगलवार की दोपहर राजधानी समेत कई जिलों में झमाझम बारिश हुई है। वहीं गर्मी से ऊब चुके लोगों ने राहत भरी सांस ली है। इधर मानसून प्रवेश करने के कारण संताल परगना के सभी जिलों में बारिश हो रही है। मानसून देर से आने के कारण गर्जन और वज्रपात की आशंका बनी हुई है। मौसम केंद्र ने इसे लेकर ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया है। बता दें, अगले तीन दिनों तक यही स्थिति रहेगी। मंगलवार को राज्य के अलग अलग हिस्सों में हुई वज्रपात की घटना में 16 लोगों की मौत हो गई, जबकि कई लोग घायल हुए हैं। मृतकों में सात बच्चे शामिल हैं। वहीं वज्रपात की सबसे बड़ी घटना हजारीबाग सिलवार पहाड़ पर हुई है। यहाँ ठनका गिरने से दो लोगों की मौत हो गई, जबकि एक दर्जन लोग घायल हुए हैं। साहेबगंज में जादू टोना के नाम पर आधा दर्जन तांत्रिकों को ग्रामीणों ने बंधक बनाया। साहेबगंज जिले के बोरियो में आज भी लोगों में अंधविश्वास जिंदा है। बता दें, बोरियो थाना क्षेत्र के मंजवय गांव के सोगले टोला से एक ऐसी ही मामला प्रकाश में आया है। रात के अंधेरे में जादू टोना कराने के आरोप में आधा दर्जन तांत्रिकों को ग्रामीणों ने रात भर बंधक बनाकर जमकर पिटाई कर दी। प्राप्त जानकारी के अनुसार सोंगले गांव निवासी मोहन मुर्मू मंगलवार देर रात खाना खाने के बाद अपने घर के बाहर टहल रहा था। इसी क्रम में उसी गांव की बड़की मुर्मू ने मोहन उर्फ तल्लू मुर्मू को बुलाकर अपने साथ घर के पीछे बाड़ी में ले गई, जहां पूर्व से ताला कुंडी मुर्मू मरंगमय मुर्मू, तल्लू टुड्डू, मरंगकुड़ी हांसा, रगत बाक्सी पूर्व से जादू टोना कर रहे थे। मोहन उर्फ तल्लू मुर्मू के पहुंचते ही उन लोगों ने मोहन मुर्मू अपने वश में करने के लिए तंत्र मंत्र करने लगे, जिसके बाद तुल्लू मुर्मू बेहोश हो गया। बॉलीवुड अभिनेत्री अमीषा पटेल Ranchi कोर्ट में नहीं हुई हाजिर। बॉलीवुड अभिनेत्री अमीषा पटेल 21 जून को Ranchi के सिविल कोर्ट में पेश नहीं हुई। उनके वकील के द्वारा एक पिटीशन दाखिल की गई, जिसमें उन्होंने कहा है कि कुछ कारण की वजह से वह 21 जून को शरीर उपस्थित नहीं हो सकती। सीआरपीसी की धारा 317 के तहत यह आवेदन किया गया था। जस्टिस डी एन शुक्ला की अदालत ने इस मामले पर सुनवाई करते हुए आवेदन को स्वीकार कर लिया और अब अगली सुनवाई 10 जुलाई को होगी। बता दें कि आवेदन में अमीषा पटेल ने जिक्र किया है कि वह किसी बहुत जरूरी काम की वजह से चंडीगढ़ मोहाली गई हुई है, इस कारण वह सशरीर उपस्थित होने में अक्षम है। Jharkhand के मध्य विद्यालय में सबसे अधिक विज्ञान विषयों के लिए होगी नियुक्ति। Jharkhand के मध्य विद्यालय में विज्ञान, भाषा और सामाजिक विज्ञान के विषय में स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति होगी। इसमें विज्ञान विषय में सबसे अधिक व भाषा में सबसे कम शिक्षकों की नियुक्ति होगी। बता दें विज्ञान में 5008 जबकि सामाजिक अध्ययन में 5002 और भाषा के लिए उनचास सौ इक्यानवे शिक्षक के पद शामिल हैं। इनमें से विज्ञान में चौबीस सौ सत्तर, सामाजिक अध्ययन में चौबीस सौ सड़सठ और भाषा में चौबीस सौ तिरसठ पद पारा शिक्षकों के लिए आरक्षित है। वहीं विद्यालयों में कक्षा छः से आठ तक में स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति होगी। विज्ञान शिक्षक के पद पर गणित, भौतिकी, रसायन शास्त्र, वनस्पति शास्त्र व प्राणी विज्ञान विषय से प्रश्न पूछे जाएंगे, जबकि सामाजिक अध्ययन में इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, लेखाशास्त्र व व्यापार अध्ययन विषय से प्रश्न पूछे जाएंगे। गिरिडीह के आरके महिला कॉलेज में इंटर की पढ़ाई चालू रखने की मांग। गिरिडीह जिले के आरके महिला कॉलेज में इंटर की पढ़ाई बंद किए जाने का विरोध आज काफ़ी संख्या में छात्राएं आरके महिला कॉलेज पहुंची और कॉलेज के मुख्य गेट में ताला बंदी कर बीच सड़क पर बैठकर जमकर नारेबाजी की। छात्राओं की प्रमुख मांग थी कि आरके महिला कॉलेज में इंटर की पढ़ाई बंद किए जाने के फैसले को वापस लिया जाए और कॉलेज में इंटर की पढ़ाई जारी रखा जाए। इस दौरान तमाम छात्राओं ने कॉलेज प्रशासन और सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की है। छात्राओं ने बताया है कि एक तरफ सरकार बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ की बात करती है, वहीं दूसरी ओर पढ़ाई बंद करके छात्राओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने का काम कर रही है। ईडी के सवालों के घेरे में विष्णु अग्रवाल गिरफ्तारी संभव। Ranchi में जमीन घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी ने न्यूक्लियस मॉल के संचालक विष्णु अग्रवाल से बुधवार की करीब ग्यारह बजे से ही पूछताछ शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि विष्णु अग्रवाल ने स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों का हवाला दिया तो ईडी ने मेडिकल की टीम भी बुला ली और उनके स्वास्थ्य की जांच कराई। ईडी सूत्रों की माने तो विष्णु अग्रवाल को गिरफ्तार करने के लिए ईडी के पास पर्याप्त सबूत है। हो सकता है देर शाम तक उनकी गिरफ्तारी हो जाए। बता दें पूर्व में विष्णु अग्रवाल को 8 मई को ईडी ने पूछताछ के लिए बुलाया था। वह कार्यालय गए भी थे, लेकिन बीमारी की वजह से उन्होंने समय की मांग की थी।
उड़ीसा ट्रेन हादसे में जिन बच्चों के सिर से उठा पिता का साया, उनके लिए प्रशासन का बड़ा ऐलान। बता दें, उड़ीसा ट्रेन हादसों में मारे गए साहेबगंज जिला के लोगों के बच्चों को स्पॉन्सरशिप योजना से जोड़ा जाएगा। उपायुक्त रामनिवास यादव ने जिला बाल संरक्षण पदाधिकारी पूनम कुमारी को ट्रेन हादसे में मृत लोगों के घर जाकर जांच कराने और बच्चों को जल्द सारी योजनाओं से जोड़ने की प्रक्रिया शुरू करने को कहा है। उपायुक्त ने कहा है कि दुख की इस घड़ी में जिला प्रशासन मृतकों के स्वजनों के साथ खड़ा है। उनके दुख को कम नहीं किया जा सकता, लेकिन परिवार को सरकार की योजनाओं से जोड़कर थोड़ी बहुत राहत जरूर दे सकते हैं। धन्यवाद।